दोस्तों, यदि आप Tally Prime सॉफ्टवेयर में बेहद आसानी के साथ कार्य करना सीखना चाहते हैं, GST se Related टॉपिक्स सरलता के साथ क्लियर करना चाहते हैं, तो आप यूट्यूब पर मेरे चैनल पर जाकर इनसे रिलेटेड जो वीडियोस अपलोड है उनको देखकर सीख सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं, ज्ञान अर्जन कर सकते हैं। इसके अलावा चैनल पर आगे अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर लें। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि आज हम क्या सीखने जाएँगे, आज का हमारा टॉपिक क्या रहेगा। दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखेंगे Tally Prime सॉफ्टवेयर में अपनी कंपनी के अंतर्गत हमने जितने भी Ledgers क्रिएट कर रखे हैं, अब ये लेजर हमने किसी भी ग्रुप के अंडर क्रिएट किए हों इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। यानी हमने जितने भी Ledgers क्रिएट कर रखे हैं अपनी कंपनी के अंतर्गत Tally Prime सॉफ्टवेयर में, उन सारे के सारे Ledgers का Opening Balance और Closing Balance एक ही स्क्रीन पर एक साथ देखना चाहते हैं तो किस तरह से देखेंगे। इसके अलावा हमने Tally Prime सॉफ्टवेयर में जितने भी Ledgers क्रिएट कर रखे हैं उनके Opening Balance और Closing Balance के साथ साथ उन Ledgers को लेकर हमने जो भी Transactions की हैं उनको भी हम एक ही स्क्रीन पर एक साथ देखना चाहते हैं तो किस तरह से देखेंगे, ये आज का हमारा टॉपिक रहेगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, गेटवे ऑफ Tally मुख्य मेन्यू है, यहां से जाना होगा डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में। मैंने डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स को सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस किया। दोस्तों हम आ गए डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में। जब आप डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में आएँगे तो यहाँ पर सबसे पहला आपको फीचर मिलेगा, है ना, सबसे पहला यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा ट्रायल बैलेंस। तो आपको क्या करना है, ट्रायल बैलेंस को सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर देना है। जैसे ही मैंने ऐसा किया दोस्तों हम आ गए ट्रायल बैलेंस में। देखिए यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ मिलेगा ट्रायल बैलेंस, है ना। अब इस जगह पर हम आ गए। अब यहाँ पर हम क्या देखना चाहते हैं, यहाँ पर हम ये देखना चाहते हैं कि जितने सारे मैंने Ledgers क्रिएट किए हैं उन सारे के सारे Ledgers का ओपनिंग Closing Balance एक साथ देखना चाहते हैं, साथ ही साथ उन Ledgers को लेकर हमने जो Transactions किए हैं उनको भी हम देखना चाहते हैं एक ही स्क्रीन पर। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, साइड में बटन बार है, यहाँ पर आपको एक बटन मिलेगा जिस पर लिखा हुआ होगा चेंज व्यू। आपको इस बटन पर क्लिक कर देना है या इस फीचर को यूज करने के लिए कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ एच प्रेस करना है ना। तो मैं क्या करता हूं, चेंज व्यू जिस बटन पर लिखा हुआ है उस पर कर देता हूं क्लिक। जैसे ही मैंने ऐसा किया दोस्तों हम आ गए यहां पर चेंज व्यू में। अब चेंज व्यू में जब आप आएँगे तो व्यूज के अंतर्गत आपको यहां पर लिखा हुआ मिलेगा लेजर वाइज। आपको लेजर वाइज को सिलेक्ट करना है और एंटर प्रेस कर देना है। जैसे ही दोस्तों मैंने लेजर वाइज को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस किया, स्क्रीन हमारे सामने कुछ इस तरह से अपीयर हुई। अब यहां पर आप देखेंगे तो सारे के सारे मुझे Ledgers मिल रहे हैं। अब ये जो Ledgers हैं, है ना, ये Ledgers मैंने अलग-अलग ग्रुप के अंडर में क्रिएट किए हैं। जैसे यहाँ पर अजय ट्रेडर्स का लेजर है, ये सन्ड्री क्रिएटर ग्रुप के मैंने अंतर्गत इसको क्रिएट किया है। इसके अलावा यहाँ पर कैश का लेजर है, कैश इन हैंड के अंतर्गत है, सेस और सीजीएसटी का लेजर है, ड्यूटीज एंड टैक्सेस के अंतर्गत है, दीपक ट्रेडर्स का लेजर है, ये मैंने सन्ड्री डेटर्स ग्रुप के अंडर में यहाँ पर क्रिएट किया है, है ना। इसी तरह से मैंने यहाँ पर एक्सपेंसेस के लेजर हैं वो सारे के सारे शो रहे हैं, इनकम्स के लेजर बनाए हैं, वो सब के सब लेजर मुझे इस जगह पर शो रहे हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि आपने किसी भी ग्रुप के अंडर में लेजर क्रिएट किए होंगे वो सारे के सारे लेजर आपको इस जगह पर शो होंगे, है ना। अब यहां पर देखिए सबसे ऊपर यहाँ पर लिखा हुआ है हमारी फर्म का नेम और यहाँ पर इसके नीचे लिखा हुआ एक अप्रैल 2022 से लेकर 31 मार्च 2023 है ना, ये पीरियड यहाँ पर ओपन है। इसके अलावा आप कोई और पीरियड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप अल्ट के साथ F2 press करके जो भी पीरियड रखना चाहते हैं उस पीरियड के अंतर्गत आपको जानकारी मिल जाएगी, ठीक है ना। वो भी मैं अभी आपको एग्जाम्पल से बताऊँगा। इसके अलावा आपको एक बात और याद रखना है कि यहाँ पर जो Ledgers हो रहे हैं ना, और जिनके सामने यहाँ पर डेबिट और क्रेडिट का अमाउंट हो रहा है, है ना, यदि कुछ Ledgers ऐसे हैं जिनका कि Closing Balance शून्य है, जीरो है, वो आपको इस जगह पर शो नहीं होंगे, है ना। वो भी मैं आपको आगे एक एग्जाम्पल से बताने वाला हूं। अब यहां पर जब हम आ गए दोस्तों तो यहां पर देखिए हर लेजर के सामने, है ना, आपको या तो डेबिट में, डेबिट के कॉलम में अमाउंट शो रहा होगा या फिर क्रेडिट के कॉलम में अमाउंट शो रहा होगा। और जो ये अमाउंट है ये है Closing Balance हर लेजर का। जैसे कि यहाँ पर देखिए अजय ट्रेडर्स लेजर को मैंने सिलेक्ट कर रखा है और इसके सामने जब हम देख रहे हैं अजय ट्रेडर्स का लेजर देखिए मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर रखा है और इसके सामने देखेंगे तो यहाँ पर देखिए पांच लाख छह हजार दो सौ आठ रुपए क्रेडिट के कॉलम में शो रहा है। यानी इसका मतलब क्या है कि 31 मार्च 2023 की स्थिति में, क्योंकि पीरियड क्या कहाँ है, लास्ट डेट क्या है 31 मार्च 2023, तो 31 मार्च 2023 की स्थिति में अभी हम जो देखने जा रहे हैं पीरियड कर रखे हैं उसका जो लास्ट डे है वो 31 मार्च 2023। तो उस स्थिति में अजय ट्रेडर्स के सामने हम देख रहे हैं तो अजय ट्रेडर्स का यहाँ पर Closing Balance हो रहा है पांच लाख छह हजार दो सौ आठ रुपए क्रेडिट, है ना। अब इसको हम सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करते हैं जिससे आपको और अच्छे समझ में आ जाए। अब अजय ट्रेडर्स के लेजर को मैंने सिलेक्ट करके एंटर प्रेस किया तो हम आ गए इस स्क्रीन पर। यहाँ पर देखिए जब हम देखेंगे तो यहाँ पर अजय ट्रेडर्स का लेजर है और इसमें देखेंगे सबसे नीचे लास्ट में देखिए तो यहाँ पर पांच लाख छह हजार दो सौ आठ रुपए क्रेडिट अमाउंट शो रहा है Closing Balance के कॉलम में, है ना। Closing Balance के कॉलम में पांच लाख छह हजार दो सौ आठ रुपए शो रहा है और यही अमाउंट हमको इस स्क्रीन पर भी शो रहा था। इसी तरह से यदि हम यहाँ पर दीपक ट्रेडर्स के जो लेजर है उसको सिलेक्ट करके जब हम यहाँ पर एंटर प्रेस करते हैं तो दीपक ट्रेडर्स के हम लेजर में आ गए और यहाँ पर हम देख रहे हैं सबसे नीचे पांच लाख इक्यासी हजार चार सौ नौ रुपए अस्सी पैसे Closing Balance में शो रहा है। यानी दीपक ट्रेडर्स का जो Closing Balance है वो है पांच लाख इक्यासी हजार चार सौ नौ रुपए अस्सी पैसे, है ना। और यही अमाउंट हमको इस जगह भी शो रहा है पांच लाख इक्यासी हजार चार सौ नौ रुपए अस्सी पैसे दीपक ट्रेडर्स के सामने credit amount, sorry debit amount, है ना। तो ये डेबिट अमाउंट है, यानी इनका Closing Balance है दीपक ट्रेडर्स का पांच लाख इक्यासी हजार चार सौ नौ नौ रुपए अस्सी पैसे डेबिट। तो इस तरह से आप एक एक लेजर के बारे में यहाँ पर जानकारी ले सकते हैं। अब यहाँ पर क्या है, Closing Balance हो रहा है। आप चाहें दोस्तों तो इसको क्या कर सकते हैं, इसकी प्रिंट भी निकाल सकते हैं, वो भी मैं आपको अभी बताने वाला हूं। उससे पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूं कि यहां पर वो लेजर आपको शो नहीं होंगे जिन लेजर का बैलेंस जीरो होगा। जैसे देखिए यहां पर मोहन किराना स्टोर का लेजर हम देख रहे हैं, है ना, और इनका लेजर जब हम देख रहे हैं तो आठ सौ पैंतालीस रुपए डेबिट कॉलम, डेबिट के कॉलम में शो रहा है, यानी आठ सौ पैंतालीस रुपए डेबिट है। अब मैं क्या करता हूं, इसको एंटर प्रेस करके और ये जो पेमेंट है इसको मैं कर देता हूं पांच लाख बाईस हजार आठ सौ पैंतालीस रुपए, ठीक है ना। और कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके मैंने इसको एक्सेप्ट कर लिया। अब देखिए क्या हुआ कि इनका जो Closing Balance है वो जीरो हो गया।
ठीक है ना, पाँच लाख बयासी बाईस हजार आठ सौ पैंतालीस रुपये डेबिट था और उतना ही, उतने से ही क्रेडिट हो गया, तो अब ये शून्य हो गया। अब जब हम देखेंगे तो यहाँ पर मोहन किराना स्टोर का लेजर जो है वो हमें नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि उसका बैलेंस जीरो हो गया। तो आपको ये समझना है कि यहाँ पर जिन लेजर्स का Closing Balance जीरो होगा वो आपको इस जगह पर शो नहीं होंगे, है ना। अब दोस्तों आप चाहें तो इसकी प्रिंट भी निकाल सकते हैं, है ना। प्रिंट निकालने के लिए ऊपर प्रिंट लिखा हुआ है, प्रिंट पर करिए आप क्लिक, करंट को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कीजिए, प्रीव्यू में जाइए, प्रीव्यू को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कीजिए, जूम कर देते हैं इसको, तो ये देखिए आप इसकी प्रिंट भी निकाल सकते हैं। प्रिंट प्रीव्यू हमने देख लिया, है ना। यहाँ पर एस्केप की प्रेस करते हैं, एक बार और एस्केप की प्रेस करते हैं, प्रिंट निकालना है तो आप क्या कीजिए, प्रिंट को सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर दीजिए, तो आप इसकी प्रिंट भी निकाल सकते हैं, ठीक है ना। अब मैं एस्केप की प्रेस करके फिर इस जगह पर आ गया। अब यहाँ पर दोस्तों हमको Closing Balance तो मिल रहा है, लेकिन Opening Balance हम देखना चाहते हैं हर एक लेजर का, है ना। तो Opening Balance आपको देखना है तो आपको कीजिए यहाँ पर F12 press करिए कीबोर्ड से, है ना, या फिर नीचे यहाँ पर कॉन्फ़िगर का बटन है, इस पर कर दीजिए क्लिक, है ना। मैंने F12 press किया कीबोर्ड से, हम दोस्तों आगे कॉन्फ़िगरेशन में। जब आप कॉन्फ़िगरेशन में आ जाएँगे तो देखिए यहाँ पर शो Opening Balance सबसे ऊपर शो हो रहा है, इसको यस कर दीजिए, है ना। और इसको यस करने के बाद आपको क्या करना है, एंटर एंटर प्रेस करते हुए इसको एक्सेप्ट कर लीजिए। देखिए अब जैसे ही मैंने ऐसा किया, अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ, पहले यहाँ पर सिर्फ Closing Balance का कॉलम आ रहा था, अब यहाँ पर Opening Balance का कॉलम भी आ गया और उसके अंतर्गत भी डेबिट और क्रेडिट के आपको दो कॉलम मिल रहे हैं। तो अब आपको हर एक लेजर का यहाँ पर Opening Balance और Closing Balance दोनों ही मिल जाएँगे। जैसे हम अजय ट्रेडर्स की बात करें तो अजय ट्रेडर्स के सामने देखेंगे तो यहाँ पर देखिए Opening Balance क्रेडिट अमाउंट है आठ लाख तिरानवे हजार पांच सौ चौरासी रुपए। ये Opening Balance का मतलब क्या है कि 1 अप्रैल 2022 से हम इसको ओपन किए हुए हैं, तो 1 अप्रैल 2022 से पहले का यानी 31 मार्च 2022 का जो Closing Balance होगा वो Opening Balance हो जाएगा हमारे लिए 1 अप्रैल 2022 के लिए। तो यहाँ पर जब हम अजय ट्रेडर्स के सामने देख रहे हैं, लेजर के सामने, तो देखिए आठ लाख तिरानवे हजार पांच सौ चौरासी रुपए क्रेडिट Opening Balance बता रहा है ना, और Closing Balance हो गया पांच लाख छह हजार दो सौ आठ रुपए इकतीस मार्च 2023 की स्थिति में, है ना। तो एक ही लेजर का, हर एक लेजर का आप इस तरह से एक ही स्क्रीन पर Opening Balance भी देख सकते हैं और Closing Balance भी देख सकते हैं। जिस तरह से कि हम यहाँ पर देख रहे हैं अजय ट्रेडर्स की हम बात करें तो अजय ट्रेडर्स के बारे में हम यहाँ पर देख रहे हैं, तो देखिए इनका Opening Balance है आठ लाख तिरानवे हजार पांच सौ चौरासी रुपए और Closing Balance है पांच हजार पांच लाख छह हजार दो सौ आठ रुपए, ठीक है ना। इसी तरह से दीपक ट्रेडर्स का देखें, ये हमारी डेटर्स पार्टी है, तो दीपक ट्रेडर्स का जब हम देख रहे हैं तो देखिए Opening Balance में दो लाख इकतीस हजार नौ सौ सतहत्तर रुपए, यानी एक अप्रैल 2022 में जो बैलेंस था वो दो लाख इकतीस हजार नौ सौ सत्तर रुपए था, और Closing Balance देखेंगे तो Closing Balance में पांच लाख इक्यासी हजार चार सौ नौ रुपए अस्सी पैसे हो रहा है। इसकी भी आप प्रिंट निकालना चाहें तो आप प्रिंट पर जाइए, करंट को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कीजिए, प्रीव्यू देखिए, तो आप इसको भी इस तरह से प्रीव्यू देख सकते हैं, और इसकी भी आप प्रिंट चाहें तो उसी तरह से प्रिंट निकाल सकते हैं जिस तरह से कि मैंने अभी आपको बताया था, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या देख पा रहे हैं, हर एक लेजर का Opening Balance देख पा रहे हैं, साथ ही साथ वहां पर हम Closing Balance भी देख पा रहे हैं, ठीक है। अब देखिए हमारा जो मोहन किराना स्टोर था, ये देखिए मोहन किराना स्टोर का बैलेंस यहाँ पर ज़ीरो है, लेकिन इनका क्या था, Opening Balance था पांच लाख बाईस हजार आठ सौ पैंतालीस रुपए, है ना। तो इसलिए अब मोहन किराना के स्टोर का लेजर भी इस जगह पर शो हो रहा है। भले ही इसका बैलेंस जीरो है, Closing Balance जीरो है, लेकिन Opening Balance तो था इनका। बाद में हमने पेमेंट कर दिया तो Closing Balance जीरो हो गया, लेकिन मोहन किराना स्टोर का लेजर अब इस जगह पर शो हो रहा है और इनका जो Opening Balance था पांच लाख बाईस हजार आठ सौ पैंतालीस रुपए था। और देखिए यहाँ पर बाकी Closing Balance में यहाँ पर कुछ भी शो नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि हम जब इनको सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो हम पूरा पूरा इनको पेमेंट कर चुके, मतलब इनका जो भी अमाउंट था वो शून्य हो गया है बैलेंस, तो इसलिए इस जगह पर नहीं शो हो रहा है। लेकिन वो लेजर आपको शो होंगे, यानी ऐसे लेजर जिनमें कि आपने Opening Balance तो डाल रखा है या उनका Opening Balance आ रहा है लेकिन Closing Balance जीरो है, तो वो लेजर भी आपको इस जगह पर शो होने लगेंगे ना। तो यहाँ से दोस्तों आप इस तरह से इसको देख सकते हैं और इसकी प्रिंट भी निकाल सकते हैं। अब बात करते हैं कि यहाँ पर हर एक लेजर का हमें क्या हो रहा है, Opening Balance शो हो रहा है, Closing Balance शो हो रहा है, लेकिन ट्रांजैक्शन शो नहीं हो रहा है। तो इसके लिए क्या कीजिए, फिर से आप F12 press कीजिए कीबोर्ड से। जब आप F12 press करेंगे कीबोर्ड से तो यहां पर आपको लिखा हुआ मिलेगा शो ट्रांजैक्शंस, ये नो है, इस वजह से पिछली स्क्रीन पर ट्रांजैक्शन शो नहीं हो रहे थे, तो इसको कर दीजिए आप यस। अब मैंने शो ट्रांजैक्शन को यस किया और एंटर एंटर प्रेस करते हुए इसको मैंने एक्सेप्ट कर लिया। अब देखिए यहां पर एक और कॉलम आ गया, हर एक लेजर के सामने आपको देखिए सारे के सारे लेजर के सामने आपको इस तरह से दिखाई देगा। अब यहां पर है Opening Balance, तो Opening Balance के कॉलम में हर एक लेजर का Opening Balance जो भी डेबिट है क्रेडिट है, साथ ही साथ यहाँ पर सीआर और डीआर आपको लिखा हुआ मिल रहा है ना। तो हर लेजर का Opening Balance आपको पता चल रहा है किनका कितना क्रेडिट Opening Balance था और कितना डेबिट Opening Balance है ना। इसके साथ ही साथ Closing Balance के कॉलम में Closing Balance हो रहा है। और देखिए अब यहाँ पर एक नया कॉलम आ गया ट्रांजैक्शंस का, और इस ट्रांजैक्शंस में भी डेबिट और क्रेडिट के दो कॉलम हैं। तो हर लेजर के सामने आपको ट्रांजैक्शंस के कॉलम में भी अमाउंट यहाँ पर शो हो रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है कि जो पीरियड हम यहाँ पर ओपन कर रखे हैं उस पीरियड में हमने जिन जिन लेजर को लेकर जितना जितना ट्रांजैक्शन किया है वो हमको शो रहा है। जैसे अजय ट्रेडर्स के सामने देख रहे हैं तो यहां पर देखिए तो 1 अप्रैल 2022 से लेकर 31 मार्च 2023 के बीच में हमने इनके लेजर को चौदह लाख पंचानवे हजार से डेबिट किया और ग्यारह लाख सात हजार छह सौ चौबीस रुपए से हमने इनके लेजर को क्रेडिट किया। यानी Opening Balance था आठ लाख तिरानवे हजार पांच सौ चौरासी रुपए और इस पीरियड में हमने चौदह लाख पंचानवे हजार से इनके लेजर को डेबिट किया, ग्यारह लाख सात हजार छह सौ चौबीस रुपए से क्रेडिट किया और उसके बाद Closing Balance बच गया पांच लाख छह हजार दो सौ आठ रुपए, है ना। तो इस तरह से आप यहां पर ट्रांजैक्शंस भी देख सकते हैं। अब देखिए मैं इसको सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करता हूं, है ना। इसी तरह से एग्जांपल मैं यहाँ पर अजय ट्रेडर्स का ले रहा हूं, लेकिन आपको इसी तरह से सारे के सारे लेजर्स के बारे में जानकारी मिल जाएगी, है ना। अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पर अजय ट्रेडर्स के लेजर जो है ना उसको सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर देता हूं। तो ये देखिए यहाँ पर आप इनके ट्रांजैक्शंस भी देख सकते हैं। ये देखिए सबसे ऊपर अजय ट्रेडर्स है, पीरियड यहाँ पर एक अप्रैल 2022 से लेकर 31 मार्च 2023 है। Opening Balance आठ लाख तिरानवे हजार पाँच सौ चौरासी रुपए यहाँ पर शो हो रहा है, है ना। और इसके बाद देखेंगे तो ट्रांजैक्शंस भी यहाँ पर शो हो रहे हैं, डेबिट और क्रेडिट ट्रांजैक्शंस जो हमने किए हैं वो मंथली वाइज हमको इस जगह पर शो हो रहे हैं ना। और सबसे नीचे देखेंगे तो यहाँ पर डेबिट के कॉलम में चौदह लाख पंचानवे हजार रुपए और क्रेडिट के कॉलम में ग्यारह हजार सात सौ छह ग्यारह लाख सात हजार छह सौ चौबीस रुपए, है ना। और Closing Balance है पांच लाख छह हजार दो सौ आठ रुपए क्रेडिट, है ना। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। और एंटर प्रेस करेंगे तो आपकी इसकी सारी डिटेल भी देख सकते हैं। यहाँ पर हर एक हर एक एंट्री तक आप यहाँ पर जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फिर हम इस जगह पर आ गए। तो दोस्तों इस जगह भी हम क्या कर सकते हैं, एक ही जगह पर हम क्या कर रहे हैं कि सारे के सारे जो भी लेजर्स हैं उन लेजर्स का Opening Balance देख पा रहे हैं। उसके साथ ही साथ उन Ledgers को लेकर हमने जो भी ट्रांजैक्शन किए हैं, जो भी पीरियड हम ओपन किए हैं, उस पीरियड के अंतर्गत हमको ट्रांजैक्शंस भी शो रहे हैं और Closing Balance भी शो रहा है। इसके अलावा दोस्तों आप किसी भी स्क्रीन पर, हम शुरुआत से जिस स्क्रीन से आए थे वहां से लेकर यहाँ तक आप कहीं पर भी चाहें तो यहाँ पर पीरियड भी चेंज कर सकते हैं। अभी यहाँ पर क्या हो रहा है, एक अप्रैल 2022 से लेकर इकतीस मार्च 2023 तक हो रहा है। मैं इसको कर देता हूं अल्ट के साथ एफ टू प्रेस करके और पीरियड कर देता हूं एक अप्रैल 2022 से लेकर इकतीस बारह दो हजार बाईस। अब देखिए हमको इकतीस दिसंबर 2022 तक के बारे में ही सबकी जानकारी मिलेगी। देखिए यहाँ पर है, अब पीरियड हो गया एक अप्रैल 2022 से लेकर इकतीस दिसंबर 2022। अब हम देख रहे हैं जब अजय अजय ट्रेडर्स का यहाँ पर लेजर देख रहे हैं तो Opening Balance तो उतना ही रहेगा पांच लाख तिरानवे हजार पांच सौ चौरासी रुपए, है ना। अब देखिए ट्रांजेक्शंस में देखेंगे तो यहाँ पर डेबिट में अब सो रहा है तेरह लाख पिचहत्तर हजार रुपए और क्रेडिट में सो रहा है दस लाख अठहत्तर हजार चार सौ पचपन रुपए और Closing Balance है पांच लाख संतानवे हजार उनतालीस रुपए। यानी अब सभी के सारे के सारे जो लेजर हैं उन सारे के सारे Ledgers का आपको दिसंबर तक यानी इकतीस दिसंबर तक आपको सारी जानकारी मिल रही है। एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए अब यहाँ पर सिर्फ दिसंबर तक ही महीना रह गया, इसके आगे के जो मंथ थे वो यहाँ से हट गए। और दिसंबर में देखेंगे तो पांच लाख संतानवे हजार उनतालीस रुपए Closing Balance आ रहा है और जो डेबिट ट्रांजैक्शन किया है तेरह लाख पचहत्तर हजार रुपए का, क्रेडिट ट्रांजैक्शन किया है दस लाख अठहत्तर हजार चार सौ पचपन रुपए का। तो इस तरह से हर एक लेजर के बारे में आप और भी जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों इसकी भी यदि आपको प्रिंट निकालनी है तो आप प्रिंट पर क्लिक कीजिए, करंट को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कीजिए, प्रीव्यू देखिए और प्रीव्यू को मैं जूम करके आपको दिखा देता हूं। तो देखिए इसकी आप प्रिंट निकाल सकते हैं, एस्केप की प्रेस करते हैं, फिर से एक बार एस्केप की प्रेस करते हैं, प्रिंट पर जाएंगे और प्रिंट पर जाने के बाद आप एंटर प्रेस कर देंगे तो आपकी प्रिंट आउट निकल आएगी। तो दोस्तों मैं समझता हूं आज का टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।